नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube channel rk trend India में। दोस्तों आज हम आपको धतूरे के पौधे के फ़ायदे के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों यह धतूरे का पौधा भगवान भोलेनाथ का पसंदीदा पौधा है। दोस्तों आयुर्वेदिक के हिसाब से इसके बहुत ही प्रभावशाली औषधीय गुण बताए गए हैं और यह अनेक रोगों में काम आता है। दोस्तों अगर किसी के जोड़ों में दर्द रहता है तो दोस्तों इसका एक पका हुआ फल लेकर और इसके बीजों को निकालकर और सरसों के तेल में गर्म करके अगर उस तेल को अगर जोड़ों के दर्द पर लगाया जाए तो दोस्तों तुरंत राहत मिल जाती है। और एक सप्ताह तक लगातार करने से जोड़ों के दर्द की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों अगर किसी भी व्यक्ति को बवासीर की शिकायत है तो इसकी सूखी पत्तियों का धुआं बवासीर के मस्सों पर लगाने से बवासीर के मस्से ठीक हो जाते हैं और खुजली शांत हो जाती है। और दोस्तों अगर बाल किसी के झड़ते हैं तो यह औषधीय पौधा बहुत ही गुणकारी है। दोस्तों इसके फल को पीसकर अगर बालों की जड़ पर लगाया जाए तो बाल झड़ने की समस्या हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों इसके आगे करोड़ों की दवा फेल हो जाती है और ये बहुत ही कारगर और बहुत ही गुणकारी पौधा है। यह धतूरे का पौधा हर प्रकार के जंगल में बड़ी आसानी से मिल जाता है। औषधीय गुण के रहते हुए यह पौधा एक जहरीला भी है। दोस्तों अगर इसका फल गलती से अगर कोई सेवन कर ले तो उल्टी मिचले और
और चक्कर भी आने लगते हैं।
तो दोस्तों ये थे हमारे धतूरे पौधे के खास फ़ायदे। अगर दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर लेना। फिर मिलते हैं हम आपको एक नया वीडियो लेकर, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।